हेलो दोस्तों, तो आप सभी का फिर से स्वागत है मेरे चैनल एग्जाम स्टेशन में। आज हम आपके लिए Haryana police का एक और practice set लेके आए हैं। जो पिछला Question paper हुआ था 2018 का, वो फुल सोल्ड है, मैथ कंप्यूटर सब कुछ है। तो वीडियो तक लास्ट तक बने रहे और वीडियो को देखें। आइए स्टार्ट करते हैं वीडियो। तो दोस्तों जैसे कि हमारा फर्स्ट क्वेश्चन है, class which contain only pure virtual function is called. तो दोस्तों वो एक एब्स्ट्रैक्ट क्लास होती है, जो डिराइव्ड क्लास होती है ये इनहेरिटेंस में होती है। जो अब सबसे पहले बात है एब्स्ट्रैक्ट क्लास की, तो दोस्तों इसमें सिर्फ है ना जो मेथड होते हैं वो है ना एब्स्ट्रैक्ट मेथड होते हैं, जिनको हम बॉडी डिक्लेयर होती है बट कोई डिक्लेरेशन नहीं होती। डिक्लेरेशन हम उनकी जो डिराइव्ड क्लास होती है उनमें डिक्लेरेशन लेते हैं। तो नेक्स्ट है दोस्तों, if P A equal to one by five, probability of A one by five और फोर बाई फाइव और P intersection A B seven point ten. तो दोस्तों इसका सिंपल फॉर्मूला था, जो ये फॉर्मूला लिखा भी हुआ है, जो हमने लिखा हुआ है, ये फॉर्मूला लगता है इसमें। और सात आठ बटे चार, आठ बटे चार के दो से ये पाँच कट जाएगा, दो तो सात बटे आठ इसका राइट आंसर हो जाएगा दोस्तों। आइए दोस्तों आगे बढ़ते हैं। Which, which of the following is not a keyword in Python. तो दोस्तों पाइथन में थ्रो कीवर्ड नहीं होता, इसमें ट्राई कीवर्ड होता है, एक्सेप्ट होता है, पास होता है। इसमें 45 होते हैं, वो हमने जो एडवांस हमारे लेक्चर हैं कंप्यूटर के उनमें हमने कवर किया है, तो उन्हें एक बार ज़रूर देख ले, वो वीडियो बहुत काम आने वाली है। जो अगर एडवांस बेस्ड Question paper आता है तो सभी का सभी आपको वहीं से कवर हो जाएगा। नेक्स्ट दोस्तों 2003 में यूएसए द्वारा इराक पर एक आक्रमण करने के लिए प्रयुक्त एक कूट नाम, तो दोस्तों उसको दिया गया था ऑपरेशन इराकी फ्रीडम। तो दोस्तों जो यूएसए आर्मी ने चार इंपॉर्टेंट मिशन चलाए हुए हैं जो हमने पॉलिटी में कवर किए हैं, उसकी वीडियो में मैं आपको बता दूंगा। नेक्स्ट है दोस्तों इक्वेरिन, ये करंट अफेयर का क्वेश्चन था। बेलगांव में हुए द्विपक्षीय सेना अभ्यास इक्वेरिन किसके संबंध में था, तो ये मालदीव के साथ हुआ था। तो दोस्तों नेक्स्ट रीजनिंग का है, सिंपल क्वेश्चन है। नेक्स्ट दोस्तों एकलव्य को समर्पित इकलौता मंदिर कहाँ है, तो दोस्तों ये हरियाणा में खांडसा में है। नेक्स्ट दोस्तों निम्नलिखित प्रोग्राम में निर्गत सम का सम बताइए। तो दोस्तों इंग्लिश में देखते हैं, predict the output sum of the following program, sum equal to zero, range है दोस्तों इसमें ये। तो दोस्तों इसमें रेंज फंक्शन होता है जो पाइथन में, उसका क्या मतलब होता है, अगर तीन दिए गए यहाँ से तो स्टार्ट होगा दोस्तों, और ये होगा लास्ट स्टेप, और ये होगा जितने का भी स्टेप लेने हैं। जैसे सर दोस्तों एक ग्यारह दो है तो हम यहाँ ना एक लेंगे पहले जो आउटपुट आएगी, फिर जो नेक्स्ट आउटपुट आएगी एक से ग्यारह के बीच में आएगी वो, तो वो नेक्स्ट आएगी तीन आएगी दोस्तों, फिर आएगी पाँच दोस्तों, फिर सात आएगी, फिर नौ आएगी। ग्यारह इसलिए नहीं आएगी क्योंकि ग्यारह ही हमारा लास्ट स्टॉपिंग है, तो ग्यारह नहीं आएगी इसमें। तो नौ के बाद इनको जोड़ ले दोस्तों, तीन और एक चार पाँच नौ, नौ और नौ अट्ठारह, अट्ठारह सात आपको पता ही है दोस्तों पच्चीस होते हैं। तो दोस्तों ये कुछ क्वेश्चंस हैं, बहुत ही इंपॉर्टेंट क्वेश्चन है जो हरियाणा में जो पिछले एग्जाम में पूछे गए थे पर किसी को नहीं आते थे, हमने आपको सॉल्यूशन भी दिखाया है। तो जो एडवांस है उसमें ये सभी टॉपिक कवर हैं और अच्छे से कवर हैं। तो नेक्स्ट है दोस्तों total number of gold medal bagged by India in the recently held Commonwealth game. तो दोस्तों जो ऑस्ट्रेलिया थी उसने, जो भारत था उसने गोल्ड मेडल कितने जीते थे दोस्तों, छब्बीस थे। तो दोस्तों इसमें डाटा लिखा हुआ है कौन सा संस्करण था, तो दोस्तों इक्कीसवां संस्करण था, ऑस्ट्रेलिया के गोल्ड कोस्ट में हुआ था। और इंडिया ने छब्बीस गोल्ड, बीस सिल्वर, बीस ही ब्रॉन्ज जीते थे दोस्तों। जो ध्वजा ओपनिंग में जो ध्वजा आरोहण हुआ था वो पीवी संधू ने किया था। और जो हरियाणा थे, हरियाणा का पूछा जाता है कॉमनवेल्थ में क्या प्रदर्शन रहा, तो हरियाणा ने बाईस मेडल जीते दोस्तों, उनमें से नौ गोल्ड थे, सात सिल्वर थे और छः दोस्तों ब्रॉन्ज थे। तो ये ओल्ड डाटा है जो आने वाले एग्जामों में इंपॉर्टेंट है। नेक्स्ट है दोस्तों गुड़गांव का कार्तिक सांस्कृतिक उत्सव। तो दोस्तों इसका राइट आंसर हो जाएगा हमारा मार्शल आर्ट और लोक कला, जो कान गुड़गांव का कार्तिक सांस्कृतिक उद्देश्य उत्सव हुआ था। नेक्स्ट है दोस्तों भारत में मैंगनीज का अग्रणी उत्पादक, अग्रणी उत्पादक है दोस्तों उड़ीसा है। और जो नेक्स्ट है दोस्तों in Python operator with same precedence are evaluated. तो जो प्रे सेम वाले होते हैं वो लेफ्ट टू राइट होते हैं, जो सेम वाले नहीं होते वो राइट टू लेफ्ट होते हैं। तो उसका राइट आंसर बाएं से दाएं हो जाएगा। नेक्स्ट है दोस्तों ब्रिक्स का मतलब क्या है, तो ब्रिक्स का मतलब हमें पता है ब्राजील, रूस, इंडिया, चीन, साउथ अफ्रीका। तो ये कुछ देश हैं। नेक्स्ट दोस्तों मध्य से आंकड़ों का ये मध्य विचलन है। तो दोस्तों इसकी सिंपल है, आप एक टेबल बनाइए, जैसे ये आंकड़े दिए हुए हैं तीन दस दस चार सात दस पाँच, इनका टोटल करें और इनका एक्स आई निकाल लें, जो सात आएगा, एक्स आई मतलब मीन निकाल लें इनका, मीन इनका सेवन आ जाएगा। तो उसको सेवन को ऐसे टेबल में रखें, इनका फिर मोड लेना है, और मोड का मतलब होता है सात में से तीन गए, चार हो गया, ऐसे ही ये करके सारा लेना है आपको। इसी तरह से करके जो इनका टोटल आएगा, ये देखिए चार तीन तीन जो ये बनी हुई है, इनका टोटल हमारा अट्ठारह आएगा। और वन ये इसका फॉर्मूला होता है, जो मीन डेविएशन है उसका फॉर्मूला ये होता है मीन डेविएशन का, one by N mod X I minus X. X है यहाँ पे मीन है, एक्स आई ये जो टेबल का डाटा है, और जो हमारा इसका समेशन में आया है वो अट्ठारह है दोस्तों, ये मैंने लिखा हुआ है अट्ठारह, और अट्ठारह करके तो two point seven five seven आ जाएगा। तो इसी टाइप के क्वेश्चन आएंगे दोस्तों, आपको घबराने की जरूरत नहीं है, अच्छे से हम सब कर, कवर कराएंगे। निम्नलिखित में से कौन सा पुरस्कार हरियाणा संस्कृत अकादमी द्वारा नहीं दिया जाता? तो दोस्तों ये जो ऊपर के तीनों हैं, ये तीनों दिए जाते हैं, कालिदास सम्मान नहीं दिया जाता। नेक्स्ट है दोस्तों ए और बी विहायत, ये भी रीजनिंग का क्वेश्चन है। नेक्स्ट है दोस्तों, ये सिंपल क्वेश्चन है, देखिए ए और बी के बीच चार बस मार्ग है, तो दोस्तों ए और बी के बीच कितने मार्ग है, चार, और बी और सी के बीच दोस्तों तीन है। तो दोस्तों ए बी सी से होता हुआ कितने मार्गों के तरीके से जाए, तो दोस्तों सिंपल है, फैक्टोरियल का क्वेश्चन है, ये जाएगा चार गुना में तीन गुना में दो, फिर जो तीन फैक्टोरियल था तीन गुना में दो, तो इसको सोल्व कर ले, चार तीय बारह दूनी चौबीस, चौबीस दूनी अड़तालीस, अड़तालीस तीय जो हमारा जाएगा ये राइट आंसर हो जाएगा हमारा। नेक्स्ट है दोस्तों, हरियाणा निम्नलिखित में से कौन सा जिला खनिज साधनों से समृद्ध है? तो दोस्तों ये पेट क्वेश्चन है, हम सभी को पता है, महेंद्रगढ़ है। नेक्स्ट है उन्नीस सौ उनतीस लाहौर कांग्रेस स्तर के बारे में लिखित कथनों पर विचार करें। तो जो कथन है इसकी अध्यक्षता जवाहरलाल नेहरू ने की थी, राइट है। इसे पूर्ण स्वराज्य की मांग, तो ये भी सही है। इनमें 26 जनवरी 1930 को स्वतंत्रता के रूप में मनाया का निर्णय किया, ये भी सही है। ये क्वेश्चन देखो दोस्तों, ये पूछा भी गया था कल के एग्जाम में कि कौन सा स्वतंत्रता दिवस के रूप में मनाया जाता था। नेक्स्ट है करो मरो का आंदोलन। दोस्तों ये दिया था 1942 में भारत छोड़ो आंदोलन के दौरान गांधी जी ने आठ, आठ तारीख को, आठ अगस्त को दिया था, तो ये राइट आंसर हो जाएगा इसका। नेक्स्ट है दोस्तों, ये सिंपल ट्रिक बेस्ड क्वेश्चन है। देखो दोस्तों, n belong to natural number है, अगर n belong to natural number है तो एक से वैल्यू रख के देखे, तो अगर मैं वैल्यू एक रखूंगा n की जगह सात के सात हो जाएगा, माइनस दो, तो सात में दो गया, अब दोस्तों पाँच हो जाएगा, पाँच ही पाँच से डिवाइडेबल होगा, तो इसका राइट आंसर पाँच हो जाएगा। नेक्स्ट है दोस्तों, गेहूं की बेकिंग गुणवत्ता का कारण होता है, तो दोस्तों ग्लूटेन होता है। नेक्स्ट है, एक मजिस्ट्रेट के पास पुलिस की जांच के निर्देश देने के एक जो संज्ञेय अपराध होता है उसकी जांच के आदेश होते हैं। निम्नलिखित में से कौन सा भारत में एक इंटरनेट सेवा प्रदाता नहीं है? तो दोस्तों इन्फोटेक लिमिटेड नहीं है, ये भी करता है, ये भी करता है, तीनों करते हैं। नेक्स्ट तो वह कार्य जो भारत का चुनाव आयोग द्वारा नहीं किया जाता। तो दोस्तों आपको पता है जो अभ्यर्थियों का नामांकन है वो पार्टियों के द्वारा डिसाइड किया जाता है कि कौन सी पार्टी क्या करेगी। नेक्स्ट है, निम्नलिखित में से कौन सा कथन सत्य है? Modem convert the analogue signal into digital signal and vice versa. दोस्तों इससे आगे आपको जाने की जरूरत है ही नहीं ऑप्शंस पढ़ने की, यही राइट आंसर है। नेक्स्ट है, राइट टू इन्फो, आरटीआई कब शुरू हुई थी? दो हज़ार, दो हज़ार पाँच में हुई थी। तो दोस्तों ये जो आरटीआई शुरू हुई थी दिल्ली में अरविंद केजरीवाल के प्रयासों से हुई थी दोस्तों, तो ये इंपॉर्टेंट है, याद रखें कि इनके प्रयासों से हुई थी। हूँ अमंग, नेक्स्ट है दोस्तों गैलेना, गैलेना का राइट आंसर हो जाएगा पीबीएस। नेक्स्ट है दोस्तों उन्नीस सौ इकहत्तर में भारत युद्ध से निम्नलिखित में से कितने परमवीर चक्र मिला? तो दोस्तों ये थे होशियार सिंह दहिया, और कहाँ से थे दोस्तों? ये सिसाना सोनीपत से थे दोस्तों। ये आपको याद करना होगा कि पूछा भी गया कि कौन से गांव से संबंध है, तो सिसाना गांव था। नेक्स्ट है दोस्तों, बंसीलाल हरियाणा के सर्वाधिक लंबे समय तक रहने वाले मुख्यमंत्री पचहत्तर सतहत्तर के दौरान केंद्रीय मंत्री थे। तो दोस्तों ये रक्षा मंत्री थे। और दोस्तों चौरासी पचासी में दोस्तों ये परिवहन मंत्री और रेलवे मंत्री भी रहे हैं। नेक्स्ट है दोस्तों, बूस्ट, बोनवीटा, होलिक आदि ऊर्जा पदार्थों में अनुरूप किस फसल का माल्टा निचोड़ कर प्रयुक्त होता है? तो दोस्तों वो जौ का माल्टा होता है, जो कि एक प्राचीन फसल है हमारी। रॉक गार्डन किसने बनाया था? तो राइट आंसर है नेक चंद सैनी। तो दोस्तों चंडीगढ़ के बारे में एक क्वेश्चन जरूर पूछा जा सकता है, धूम्रपान युक्त कब हुआ था? 2007 में हुआ था। और पॉलीथीन मुक्त कब हुआ था? 2 अक्टूबर 2008 में हुआ था दोस्तों। तो इस टाइप के कुछ क्वेश्चंस हैं चंडीगढ़ से रिलेटेड, वो आपको पता होना चाहिए थी, होना चाहिए। नेक्स्ट है दोस्तों, हरियाणा में सर्वाधिक लंबे समय में रहने वाले राज्यपाल, तो दोस्तों वो हमारे वीरेंद्र नारायण चक्रवर्ती थे। पेट क्वेश्चन है, हर बार आता है। प्रथम थे धर्मवीर, और जो ओपी प्रकाश थे वो कम समय काल था उनका। प्रथम गुट निरपेक्ष आंदोलन कब हुआ? तो दोस्तों ये बेलग्रेड में हुआ था और 1961 में हुआ था दोस्तों। और जो हमारे जवाहरलाल नेहरू थे वो इसके महत्वपूर्ण नेता थे। ये हमारा पॉलिटी का क्वेश्चन है। और जो और जो नेहरू जी थे उन्होंने दक्षिण दक्षिण कोरिया दक्षिण कोरिया और साउथ कोरिया के बीच में संधि कराई थी। तो ये गुटनिरपेक्ष के महत्वपूर्ण नेता थे। नेक्स्ट है दोस्तों, निम्नलिखित में से कौन सा विद्युत चुम्बकीय स्पेक्ट्रम त्वचा के जलने, सांवले पड़ने और कैंसर आदि से? तो दोस्तों इसका राइट आंसर हमारा यूवीबी किरणें हो जाएँगे। ये भी क्वेश्चन याद करने के लायक है। नेक्स्ट है, एक संवर्धन में जीवाणु की संख्या प्रति घंटा दो गुना होती है, तो मूल रूप से संवर्धन में तीस जीवाणु उपस्थित हैं, तो चौथे घंटे में तो दोस्तों आपसे पता है तीस है, तो पहले घंटे के जो अंत है उसमें साठ हो जाएगी, दूसरे घंटे में एक सौ बीस, तीसरे में दो सौ चालीस, चौथे में चार सौ अस्सी, तो राइट आंसर हो जाएगा दोस्तों। नेक्स्ट है दोस्तों, following is not a layer of uterus, तो लेटरस की जो नहीं है वो कौन सी है, तो आपको पता ही है एक्टोमेट्रियम। नेक्स्ट है दोस्तों हमारा जो नेक्स्ट क्वेश्चन है मैथ का क्वेश्चन है, ये भी हम सोल्व करके दिखाएँगे। एक अपराध की जांच किसके द्वारा होती है? तो आप हम सभी को पता है जो पुलिस अधिकारी होता है जांच वही करता है। आईपी एड्रेस है दोस्तों, ऐसे कभी आईपी एड्रेस शो नहीं होते, ये गलत है और ये राइट आंसर हो जाएगा थर्ड। नेक्स्ट है दोस्तों लोक थिएटर, लोक थिएटर हमारा अली बख्श था, कुछ इसको लक्ष्मी चंद बताते हैं दोस्तों ये वाला, पर ये गलत है, जो हमारा लोक थिएटर है वो अली बख्श है। जो ये क्वेश्चन था दोस्तों ये, ये यहाँ पे सोल्ड है, देखिए ये फॉर्मूला सिंपल पुट हुआ है इसमें, ये फॉर्मूला है, आप इसका स्क्रीनशॉट ले सकते हैं, ये देखिए, और सॉल्यूशन भी है, एक स्ट्रिक बेस फॉर्मूला है, आप इसको फॉलो भी कर सकते हैं। नेक्स्ट है दोस्तों हरित ग्रह प्रभाव का कारण क्या है? तो एक्सरे किरणें है। नेक्स्ट है दोस्तों, ये रीजनिंग का क्वेश्चन है। नेक्स्ट है मैथ का क्वेश्चन। कुल खाद्यान्न उत्पादनों में निम्नलिखित में से कौन सी फसल हरियाणा में प्रथम स्थान रखती है? तो दोस्तों ये गेहूं की फसल है जो स्थान रखती है। दोस्तों ये है, इसमें सिंपल आप ये अंतराल रख के देख सकते हैं, वैल्यू रख के देख सकते हैं, तो इसकी right answer three three seven हो जाएगा। थ्री सेवन थ्री सेवन और ये ये बी आंसर इसका राइट हो जाएगा दोस्तों, क्योंकि अगर हम थ्री रखते हैं minus three minus two five होता है, इक्वल है, थ्री सेवन रखते हैं तो फाइव तब भी इक्वल है, तो दोनों पॉइंट सेटिस्फैक्शन देते हैं इसके। नेक्स्ट है दोस्तों, हरियाणा में जो पूर्ण विकसित खाद्य स्थापित करने के लिए हरियाणा राज्य एच I D T है, एक मेगा फूड पार्क विकसित किया है। तो दोस्तों कहाँ पे किया है और राइट सही आंसर हो जाएगा दोस्तों है इनमें भी, पर जो करंट में जो लेटेस्ट हुआ है वो राई में हुआ है। नेक्स्ट है दोस्तों हरियाणा का राजकीय पशु, तो ये पेट क्वेश्चन है, आपको पता होना चाहिए, राजकीय पशु, राजकीय फूल ये वगैरह। नेक्स्ट है दोस्तों, जब हृदय में मांसपेशियों में प्राप्त ऑक्सीजन नहीं पहुंचती तो तीव्र छाती के दर्द का लक्षण दिखाई देते हैं, तो क्या है इसका दोस्तों? इसका एंजिना पेक्टिस राइट आंसर है। दो पासों को एक साथ फेंका जाता है, two dice are thrown together, let A be the getting on the first die B. दो तो दोस्तों सिंपल है, प्रोबेबिलिटी ऑफ ए, तो एक डाई है, यहाँ दो डाई नहीं है दोस्तों, एक डाई है, तो पासे के छः फेज होते हैं, तो एक छः के आने का वन बाई सिक्स है। इसी तरह पी बी भी हमारा वन बाई सिक्स हो जाएगा और one by six into one by six हमारा वन बाई थर्टी सिक्स हो जाएगा। तो दोस्तों ये राइट आंसर हो जाएगा। दोस्तों ये हमारा पहला पार्ट था हरियाणा पुलिस का, और I hope आपको वीडियो अच्छी लगी। अगर कुछ भी इसकी पीडीएफ चाहिए तो आप हमें कमेंट करें, हम आपको पीडीएफ प्रोवाइड कराएंगे। और कोई भी आपका सजेशन हो आप कमेंट कर सकते हैं, किसी टॉपिक पर आपको वीडियो चाहिए तो आप वो भी बता सकते हैं। तो प्लीज़ इसको लाइक करें, चैनल को सब्सक्राइब करें ताकि दोस्तों ज़्यादा से ज़्यादा फ्रेंड तक पहुँचे। हमारा सिर्फ मोटिवेशन इतना ही है कि आप सभी के सहयोग से हम एक अच्छा प्लेटफॉर्म तैयार करें, हमारे हरियाणा के जो स्टूडेंट हैं उन्हें एक उन एग्ज़ाम के लिए जो मटेरियल है वो सभी का सभी यहीं पे मिले और इससे दूर उनको कहीं भी जाना ना पड़े। एक चैनल पे बार-बार हमें कितने चैनल सब्सक्राइब करने पड़ते हैं। तो दोस्तों यही मेन मोटिवेशन है। I hope आपको वीडियो अच्छी लगी होगी। धन्यवाद।